और आज़ी में लेड अलओफ आज़ार कहा है साथ में गंटे के आइकन को दबा कर All पर क्लिक कर दीजी और हमें कमेंट करके बताइए क्या मध्य प्रदेश की कौन से जिले गावे शेहर में रहते हैं यानि क्या मध्य प्रदेश में कहां पर रहते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताना तो दोस्तो मध्य प्रदेश में हुआ फिर से मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है मानसुन के सक्रिय होने के साथ ही मध्य प्रदेश के कई जगों पर जोरदार बारिश शुरू हो गए और देश के भी कई राजियों में जोरदार बारिश हुई है बोपाल में दोस्तों पिछले 24 गंटों के दुरान पूरे मानसुन सीजन की सबसे तेज बारिश हुई है आठ गंटे में चार इंच से अधिक बारिश मौसम विबाग द्वारा रेकोर्ड की गई इसके अलबा बंगाल की खाड़ी में कम दबाओ का शेतर बना हुआ है जिसकी वज़े से मध्य प्रदेश के कई जिलों में आज भी भारिश से भारी बारिश होने के समभावना जता ही है दोस्तों आपके याँ पर बारिश हुई है नहीं कमेंट करके जरूर बताना वही मौसम विबाग ने जिन जिलों में भारी बारिश को लेकर अलट जारी किया गया उसमें दोस्तों खरगोन, बढ़वानी, अलिराजपूर, जाबूआ, धार, इंदोर, रतलाम, उजेन, देवास, उमरिया, डिंडोरी, छतरपूर, नरसिंगपूर के अलावा जबलपूर सागर, भोपाल, होसंगाबाद, इंदोर, उजेन, गौालियर, चंबल संबाग में तेज बारिश होने के संबावना जबता ही गई है और इसके अलावा रिवा संबाग के कुछ इलाकों में भारी बारिश होने के संबावना काफी अधिक जबता ही है हाला कि बंगाल की खाणी में मने लो प्रेशर गौालियर से गुजरने के बाद तीन दिनों तक मध्य प्रदेश में बारिश का दोर जारी रहेगा और मौसम विबा की माने तो गौालियर रिवा और सतना में एक ट्रफ लाइन गुजर रहे है आएमडी बोपाल मौसम विबा के मताबित बताया है कि मध्य प्रदेश के 5 जिले जो की विदिसा, सागर, बेतूल, छिंदवड़ा एंउ बालागाट में आगामी 24 गंटों में कहीं कहीं पर भारी बारिश की संभाउना जिसके लिए यलो अलड़ भी जारी क्या गया है वाई दोस्तों मौसम विबा के हम बताया कि इसके अलवा बोपाल, जबलपूर, रिवा, शेडोल, होसंगाबाद, सागर, एंउ चंबल संभागों के जिलों में आगामी 24 गंटों में कहीं कहीं पर गरत चमक के साथ भारी बारिश होने की और कई जगों पर भारी मौसम में जताई गई है, वही दोस्तों आपको बता दू, मध्या प्रदेश में कहीं जगों पर अभी भारी मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है, और मध्या प्रदेश के कहीं ऐसे जिले, जहां पर काफी जदा बारिश होई है, पिछले 24 गंटों की दोरान भी राजदानी में आज के घर बेटो जीतो ही नामे, तो आज का सवाल है दोस्तों आपके पास कौन से कंपनी का फोन है, यानि वीवो, ओपो, रेड्मी, रियल्मी, नोकिया, सैमसेंग, एपल या अन्ये कौन से कंपनी का फोन अभी आपके हाथ में कमेंट करके बताएं, और कमेंट करने वाल कटनी, मंडला, नरसिंगपूर, शिवनी, डिंडोरी, और साथ में, उमरिया, शेडोल, अनूपूर, खोसंगाबाद, हर्दा, बेतूल, रिवा, सतना, सीदी, और सिंग्रोली में काफी जगों पर जमा जम बारिश होने की संभावना बहुत अधिक है, यानि कि यहाँ पर क इजली गिरने से काफी जगों पर नुकसान देखने को मिला, वही दोस्तों बताए, जारे की मानसून एक बार फिट से सक्री और बंगाल की खाडी में बने, कम दबाओ की शेतरी की वज़े से इस वज़े से जो है कई जिलों में तीज बारिश हो रही और बोपाल में भी मध्यापरदेश के मंडला में भी 15 mm जो है बारिश रेकोर्ड की गई, खरगोर में 7 mm, रिवा में 17 mm, होसंगाबाद में 3, बेतूल में 20 mm, ग्वालियर में 23 mm और बोपाल में 21 mm बारिश दर्ज की गई, वही दोस्तों जब की शेडोल और जबलपूर संभाग में तेज बारि बारिश हो रहे नहीं या फिर आपके आपर मौसम कैसा हमें कमेंड करके जरूर बताना और बात करें दोस्तों एक इक जिले की जिले का मौसम कैसा रहेगा तो मैं आपको बता दू अगले 24-48 गंटों के दुरन बोपाल में कई जगों पर भारी मौसम में बदला और बारिश इंच और डिंडोरी सिटी में 1.5 इंच अनुपपूर के पुषपर राजगण में 1.5 और चिंदवड़ा के बिच्वा और बालागाट के मलाजगण में 1-1 इंच पानी गिरा इसके अलावा दोस्तों भोपाल में राइसें, धार, गुना, जाबवा, बढवानी, हर्दा, शिवपूरी, डिंडोरी, उमरिया, अनुपूर, छिंदवड़ा, रिवा, बालागाट, जबलपूर, कटनी, शेडोल, निवाडी, सागर, चातरपूर, पन्ना, दमवा, और सिधी में कहीं कहीं पर भारी बारिश हुई है, और अगले 2-4 दिनों की दोरान भी काफी फोड़ी गिरावड जरूर होगी, लेकिन दोस्तों फिर से बारिश की शुरुआत हो जाएगी, और 30 के नीचे अभी जो है, कई जगों पर खंड़ों में मौसम रेकॉर्ड किया जा रहा है, तो देवास में भारी मौसम में बदला और जो है, काफी जद़ जगों पर मौसम बदलेगा, अगले 8 दिनों तक भारी से भारी बारिश की समावना काफी अधिक बनी हुई है, और देवास में अभी भी कई जगों पर भारी बारिश रेकॉर्ड की जा रही है, राजगर की बात की जाए, तो राजगर में 3 दिनों तक भारी बारिश होगी, उसके बाद थो पर दोस्तों तापमान में थोड़ी गिरावर्ड जरूर होगी, बारिश में थोड़ी कमी आएगी, लेकिन फिर से आने वाले अगले समवार को भारी मौसम में बदला और बारिश जो है, एक बार फिर से शुरूआत हो जाएगी, वह दोस्तों शियोर में एक दिन चोड़ एक दिन बारिश की शुरूआते, लेकिन अगले दो दिनों के दोरन बहुत ही ज़ादा अच्छी खासी बारिश हमें देखने को मिलने आली, और कई जगों पर भारी बारिश के साथ बिजली चमागने के आसार भी और पूरे एक सपता तक बारिश का से शिल्जिला शुरू और राइसेन के कई लगों पर अभी भी अच्छी खासी बारिश रेकोर्ड की जारी है, जी हाँ दोस्तो राइसेन में अभी भी भारिश से बारिश रेकोर्ड की जारी है, वही दोस्तो चिंदवड़ा की बात की जाए, तो चिंदवड़ा में आज बारिश में ना के प्रफिश के तु करूप दो दिन वापस नहीं फिर आने वाले शनिवार को बारिश होग पिर रैविवार पिर फारी में फोड़ी कम आएगी फिर अगले सब पको अ बीडियरंघी बारिश होगी और POURA एक सब्ता के दोरान बारिश का सिलसिला शुरू रहेगा कई जगों पर भारी बारिश भी रेकोर्ड की जाने वाली है और मौसम भी काफी जदा ठंडा सौना हमें देखने को मिलना आला है मध्यप्रदिश के कई इलाकों पर वही कटनी की बात की जाए तो कटनी में भारी बारिश के समवान थोड़ी कम है और बताए जार की पाँच दिनों तक चेटपूर बारिश होगी और आने वाले शनिवार, रविवार, सोमवार को अच्छी खासी बारिश जोए देखने को मिल सकते हैं वापसे कटनी मध्यप्रदेश में मन्सोर में दोस्तों पूरे एक सब्ता के दोरन अगले 24 गंटों से बारिश का सेलसिला शुरू हो जाएगा